Hello friends, reasoning and computer class में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, जिस चीज़ का हमें वेट था वो फाइनली हो गया, ओवर हो गया है। जी हाँ दोस्तों, एनटीए ने फाइनल आंसर की रिलीज़ कर दिया। जी हाँ दोस्तों, मैं आपके को दिखाऊंगा स्क्रीन पे कि एनटीए के सारे सारे सेक्शंस की क्या क्या फाइनल आंसर की आई है और उसमें क्या क्या चेंजेज आए हैं। जी हाँ दोस्तों, एनटीए ने अभी अभी थोड़ी देर पहले फाइनल आंसर की हाफ एन आवर पहले रिलीज़ कर दी है और ये फाइनल आंसर की एनटीए की वेबसाइट जो N T A NEET dot N I C dot in और N T A dot A C dot in है उस पर अवेलेबल है। आप सभी जाके अपनी फाइनल आंसर की चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो N T A has released final answer key, तो रिजल्ट कुछ ही पलों में रिजल्ट आपके सामने स्क्रीन पे होगा। उसके लगभग आठ बजे से पहले जो मैंने आपको पहले ही सुबह बोला था रिजल्ट आने वाला है, कुछ ही टाइम में आपका रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा। अब मैं आपको ले चलता हूँ सब दोस्तों उस आंसर की के ऊपर जो कि क्या क्या आंसर की में क्या क्या आया है और क्या क्या कुछ चेंजेस हुए हैं नहीं है, बोनस मार्क्स मिले हैं नहीं, इन सब चीज़ों का इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। तो दोस्तों दोस्तों आप देख सकते हो मेरे सामने आपके पास एनटीए की फाइनल आंसर की आपके सामने खुली है। हाँ जी हाँ दोस्तों, ई वन सेक्शन के आंसर की मैंने आपको खोल लिया है और आप आंसर की में देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे सिक्सटीन को ये एग्जाम डेट थर्टीन नो को जो एग्जाम हुआ था उसकी सोलह को जो डिक्लेयर हुई फाइनल आंसर की आपके सामने स्क्रीन पे अवेलेबल है। ये है दोस्तों आंसर की का ई वन सेक्शन जो आप स्क्रीन पे देख सकते हो। आप जाओ अपने आंसर की को मैच करो, एग्जैक्ट सेम है, कोई भी चेंजेस नहीं है, लगभग सारे आंसर सेम है। ये दोस्तों है एफ वन सेक्शन की आंसर की जो आपके सामने दी है। उसके साथ दोस्तों आगे चलोगे तो ये है जी वन सेक्शन के आंसर की जो आपके सामने स्क्रीन पे मैंने दिखा रखी है। ये है एच वन सेक्शन की आंसर की, ये है सो दोस्तों ई टू सेक्शन के आंसर की, और ये है दोस्तों एफ टू सेक्शन के आंसर की जो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। और ये है दोस्तों जी टू सेक्शन के आंसर की आपके सामने स्क्रीन पे अवेलेबल, आप देख सकते हो जी टू सेक्शन की आंसर की भी यहाँ पे अवेलेबल है। उसके साथ साथ दोस्तों अगर आप देखोगे नीचे ये है एच टू सेक्शन की आंसर की जो आपके सामने स्क्रीन पे अवेलेबल है। उसके साथ साथ दोस्तों ये है ई थ्री सेक्शन के आंसर की जो आपके सामने स्क्रीन पे अवेलेबल है। और ये आपके सामने दोस्तों देखोगे तो ई थ्री सेक्शन के आंसर की मैं आपके सामने ओपन करके बैठा हूँ। इसके साथ साथ दोस्तों ये है एफ थ्री सेक्शन के आंसर की है। उसके साथ साथ दोस्तों ये देखोगे जी थ्री सेक्शन के आंसर की है। तो जितने भी सेक्शंस, ये है एच थ्री सेक्शन के आंसर की है, ये ई फोर सेक्शन के आंसर की आपके सामने स्क्रीन पे अवेलेबल है। उसके साथ साथ दोस्तों ये एफ फोर सेक्शन के आंसर की आपके सामने स्क्रीन पे है, आप देख सकते हो ये पूरी आंसर की मेरे सामने है। ये है जी फोर सेक्शन के आंसर की दोस्तों, ये पूरी आंसर की है एच फोर सेक्शन के आंसर की है। ये दोस्तों आप देखोगे तो ई फाइव सेक्शन के आंसर की है। इस तरह से सारे सेक्शन, जितने भी सेक्शंस आपके सामने नीट के एग्जाम में आए थे, सारे सेक्शन के आंसर की आपके सामने ये एच सिक्स की आंसर की है, ये एच डब्ल्यू वन की है, ये डब्ल्यू टू सेक्शन के आंसर की है। और अगर हम चलते हैं तो कुल 48 पेजेस की आंसर की है। अगर स्टूडेंट्स को ये आंसर की चाहिए तो जस्ट अपने मे-, मेल आईडी मेंशन कीजिए कमेंट में, तो मैं आपको ये आंसर की सीधा डायरेक्टली भेज दूंगा। तो आपको जो एनटीए की साइट पे लोड आ रहा है ये वाई फाइव सेक्शन के आंसर की है, उसको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, तो एनटीए ने फाइनली अपनी आंसर की पूरी की पूरी आंसर की यहाँ पे अपलोड कर दी। जो लास्ट सेक्शन है वो जेड सिक्स आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो कि ये जेड सिक्स सेक्शन के आंसर की यहाँ पे अवेलेबल है। तो देख सकते हो सामने लिखा हुआ है N T A National Testing Agency National Eligibility cum Entrance Test UG two thousand twenty final answer key on which result will be declare on sixteen ten thousand twenty. तो कोई भी लगभग चेंज नहीं है, लगभग सारे आंसर वैसे के वैसे आए हैं। तो जो बोनस मार्क्स का स्टूडेंट एक्सपेक्टेशंस कर रहे थे उस पर काफ़ी क्वेश्चन मार्क है। अभी सभी लोग मैच कर लो। अगर किसी के स्टूडेंट को लगता है कि आंसर की में कुछ चेंजेस आया है किसी सेक्शन में तो just comment on it so that दूसरे स्टूडेंट्स को भी पता चले। तो दोस्तों थोड़ी ही देर में आपका रिजल्ट आने वाला है, कुल एक या दो घंटे के अंदर आपका रिजल्ट अभी स्क्रीन पर अवेलेबल होगा। Till then all the best for your results. तो गाइज मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।